खुसकबरी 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 जी हा मित्रू मिठाई बाटने की कीजी तैयारी लड़ू बाटने के लिए हुजाओ तैयार इस साल 2023 में अकसे तृतिया के बाद पांच रासेवलों का भाय के उदे होने जा रहा है दूस्तो आप सभी को पताए होगा है कि इस बार जो अकसे तृतिया है ना वो 22 सप्रेल 2023 के दिन है और 125 साल बाद अकसे तृतिया पर पंच ग्रही योग बन रहा है याने कि अकसे तृतिया के दिन भगवान सुर्य देव, देव गुरु ब्रासपती, बुध देव, रहु देव, अरुन देव ये सबी मिलकर पांच ऐसे ग्रह एक साथ पंच ग्रही यूग का निर्मान कर रहे है और उसके लवा अकसे तृतिया के सुब आउसर पर स्वार्त सिद्धी योग भी बन रहा है और धन लक्समी सुब योग भी बन रहा है और इससे पांच रासे वालों के जीवन में बहुती बड़ी खुसी आने वाली है साल 2023 में मित्रू अकसे तृतिया के तुरंत बाद पांच रासे वालों के घर में विवाह की सहनाई गूजने वाली है और साथ ही मित्रू गज लक्समी योग और ये जो पंच ग्रही महा योग बन रहा है ना इससे पांच रासे वालों के जीवन में माता लक्षमी का आगमन होगा उनके घर में माता लक्षमी की कृपा बनी रहेगी और आप सभी को पता होगा कि धन की देवी लक्षमी जिसके उपर भी महरबान होती है ना उनको धन से माला माल कर देती है तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन सी है वो सबसे ज़्यादा भाग्य साली रासियां ऐसे में वीडियो को पूरा लाश्ट तक जरूर देखिए और हां मित्रों वीडियो को लाइक जरूर करें और कॉमेंट बोक्स में जै महल लक्षमी लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर कर दीजे ताकि काम की जानकरी का जो अपडेट है ना वो सबी लोगों को मिल सके अब ये कहना कि देव गुरु ब्रसपती अस्त अवस्ता में है और आप सभी को पता होगा कि हर साल अकसे तृत्या का जो ये सुब आउसर होता है यह जोतिस पंचां के अनुसार विवाह की दृष्टी से अबूज मुहुर्थ माना जाता है यानि कि अगर किसी लड़का लड़की का विवाह का मुहुर्थ नहीं भी निकलता है ना तो भी अकसे तृतिया एक अबूज मुहुर्थ माना जाता है और इस दिन लड़का लड़की विवाह के बंदन में बंद सकते हैं लेकिन इस बार क्या होँआ दूस्तू 22 अपरेल के दिन देव गुरु ब्रैस्पती अस्त अबस्ता में है और जब भी गुरु अस्त होते है ना तो विवाह का योग नहीं रहता है इसलिए इस बार अकसे तिरतिया जो है विवाह के दिर्ष्टी से पूरी तरीके से खाली ह यह मतलब एक भी विवाह अकसे तिरतिया के दिन नहीं हो रहा है लेकिन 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 इसके ठीक पांच दिन बाद 27 अपरेल के दिन देव गुरु ब्रैस्पती फिर से उदित होंगे और उसके बाद पांच रासी वाले साल 2023 में ही विवाह के बंदन में बंदने की खुश ले सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन सी है वो भागे साली रासियां तो उस सबसे पहले नंबर पर जो आती है नमित्रूँ वो है वरिसब रासी जिहां जिनके नाम का पहला अकसर ई-उ-ए-ओ-वा-वी-वू-वे और वो से सुरू होता है उनकी वरिसब रासी ह होती है और इस साल 22 अपरेल के बाद याने की अकसर तृतिया के बाद वरिसब रासी वालों के लिए सुक और समर्धी के योग बन रहे हैं आप अपने जीवन में भोतिक सुकों के साथ मान समान बढ़ाने वाले हैं उसके लवा आपकी जो प्रोफेस्नल लाइफ है ना उसम वरिसब रासी वालों के लिए ये जो पंच ग्रही योग बन रहा है ना वो बहुती सुब माना जा रहा है आपको वस्तर आबुसन और भोतिक सुकों का लाब मिलेगा कलाओ रचनात्मक सेत्र से जुड़े लोगों को अधिक लाब मिलेगा और इस साल 2023 में जिनके भी वरिस वरिसब रासी है ना वो विवाह के बंदन में बन सकते हीं देव गुरु ब्रसपते के आसिर्वास से यह जो पंच लक्स्मी योग बन रहा है यह वरिसब रासी वाले जो बी सिंगल है उनका वीवाह करवा सकता है चलिए जानते हैं अगली भागे साली रासी के बारे में उ तो तिसास्त्र हो या फिर भागवद गीता सबी जगों पर गो माता की पूजा करने का विदान है। तो सड़क पर इनको जो कुछ भी नजराता जैसे प्लास्टिक, थेलिया, जूते, चपल, कपड़े, पोलिथिन, पत्तल दोने, डिस्पोजल तो ये उनको खाय लेती है और धिरे धिरे ये सबी गो माता के पेट में जमा हो जाता है। और इसके लिए मुझे आपके सहयो क्या विसकता है। और यही कटू सत्य है। चलिए जानते हैं मित्रों अक्से तिरतिया के बाद दूसरी जो भागे साली रासी रहने वाली है ना वो आती है मेस रासी। जिनके नाम का पहला अक्सर ला, ली, लू, ले, लो, ए, चू, चे और चो से सुरू होता है उनकी मेस रासी होती है। दूस्तों मेस रासी वालों को हर एक दिसा में लाब मिलेगा, प्रोफिट मिलेगा। जिनके नाम का पहला अक्सर मा, मी, मू, मे, मू, टा, टी, टू, और टे से सुरू होता है उनकी सिंग रासी होती है। दूस्तों ये जो अक्सर तिरितिया है ना इस पर सिंग रासे वालों को सुब परिना मिल सकते हैं। आपका विवाह निश्चित हो सकता है, रुके वे काम तेजी के साथ पूरे होंगी। खाने की वस्तों का दान करने से आपके लाब में याने की प्रोफिट में बढ़ोतरी होगी। सोना या तामबे की चीजों की खरीदारी से आपको सुब और मंगलकारी परिनाम मिल सकते हैं। जो कारोबारी है अपना खुद का व्यापार करते हैं ना उनको मुनाफा बढ़ सकता है। अक्से तृतिया के इस सुब आउसर पर सिंग रासी वले अपने जीवन में अपनी सोई हुई किसमत को चमका सकते हैं आपका भागय उदे हूँ सकता है। चलिए जानते हैं आगली भागय साली रासी के बारे में उससे पहले आपको एक महतपुन बात बताना चाहूँगा कि जिंदगे में आपको एसे लोगों से मिले होंगे जो की बहुती ज्यादा महनत करते हैं। आपके बारे में व्यक्तिगत याने की परस्नलाइजड कुंडली जिससे आप घर बेटे ये पता लगा सकेंगे कि आपके नव ग्रहे आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। कुंडली के अनुसार आपके प्रधान देवी देउता कौन है। उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं। जिसको अभी जो आप इस स्क्रिन पर नंबर देख पारे हैं ना उसके ओपर वोट्सप पर संपर करके आप हमारे जोतिस अच्यरे गुरुजी से बात कर सकते हीं। और अपने भविसे की कुंडली के विशय में जान सकते हैं। बहुत जगों से आपके लिए रिस्ते आते हैं लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिस्ता फाइनल नहीं हो पाता। दूस्तो अक्से तिर्तिया ये जो आखा तीज है वो वरिश्चक रासे वालों के लिए अत्यंती लाब दैक अत्यंती कल्यान कारी रहने वाली है। आप वहन करिदने का अगर प्रियास कर रहे हैं तो सफल होंगे और इसी के साथ गर और जमीन में अगर आप इन्विस्मेंट करना चाते हैं ना तो समय लगबग अच्छा और अनुकूल रहेगा। नुक्री और कारोबार में भी लाब होने की योग दिखाई बन रहे हैं। दोस्तो कर करासे में ध्यन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। प्रसे होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकरी के साथ तब तक ये लिए हूम नमसिवाए जय श्री कृष्णा जय श्री राधे मित्रों।